सुजी की जिक्सर स्फ 155 इसके पावर फीगिर के बारे में आपको बता देता हूं वेशता आपने फिला वाला अगर वीडियो नहीं देखा है तो वह आई बेटन में दे दूंगा या चैनल पर जाकर देख लेना तो भी आपको एक मोटा मोटा बता देता हूं तेरा प्यंट चार भीएजबी की पावर देता है 8000 पर और तेरा पॉइंट आट अटमम का टॉर्क शेजार आट येम पावर दोनों बहुत बैथरी पावर और इसका जो इंजन है बहुत बहुत इंजन है 5-2 विडियर वोक्स के साथ अता यह जो मोडल में चलाना हूं यह व चलिए लास्ट गेर ठीक है और इतना स्मूथ ईंजने रिफेंड इंजने बहुत प्यारा इसके जो सिमिलर बाइक आती है उससे इसकी जो बेटने की पोजिशने बोट प्यारी पोजिशने जिसमें आपको इतनी थकानी होगी अगर आपके इसको लेजा के लंबे-लंबे सफर पर भी आप इसको ले जाना चाहते हैं तो बादी रिलेक्सिबल पोजिशन है इसको मैं करीबन एक गंटा हो गया में इसको चला तूब एमनको तो अभी तक तो मेरे को बेक पेन वगेरा ऐसा कुछ नहीं नहीं था हातों पर कोई गृप अगेरा ऐसा कुछ हुआ है जो सीटी सकते ही में करने से कुछ नहीं होात है हुआ है और दो जने बेटें हैं फिलेंगे पिछे से आपको बता देंगे पिछे जो बेटै हुआ कैसा लगा अभी तक क्याματα थो च te prosecution से ही गुम रहे हैं थोड़ा सा राउंड काट के आते हैं वैसे जातर आपने अगर मेरे वीडियो देखे हैं तो मैं इस साइड ही ज्यादा आता हूं अगर इस साइड के सोरूम से होता हूं और यह कॉर्णरिंग अगेरा में जो अगर आपने को जातर आदद होती है पिछे का ब्रेक करने की तो उससे भी आराम से चुकी थी जो आराम से देखो गल्या गल्यों में अपन घूम रहे हैं तो उस रिसाब तो इसकी कोई प्रोब्लम नहीं आती है क्योंकि मैंने बोला ना आपको इसके टायर अच्छे खासे ब एलोई विल दे रखे है और बहुत ही अच्छी लगती है आपकी आराम दायक राइड है आपकी और ज्यादा इसके सोकर जैसे यह गड़े वगरा से उपर से निकलता इतना आपको जटका भी महसूस नहीं होगा बागने में यार मज़ा आगया तो बागने में यार मज़ा आपकी बाइक वगरा नहीं चलाई तो यह वाली बाइक मेरको थोड़ा सी हूँ सोच रहा हूं इसको लेने की और सकेगा अपनी नेक्स बाइक यह होगी और जो पावर वगरा यह देखे ब्रेकिंग में बोल था कि इतनी सांदा ब्रेकिंग जा रोकों के वहां रूके की ब प्रोब्लम नहीं और कट वगरा जैसे कटी कलते हैं इसको कॉर्णरिंग कट तो सारा कुछ आराम से कर पाओंगे इतना कुछ स्मूट है अभी फिफ्ट गेर में है मैंने कोई केर चेंज ही किया आराम से निगल रहा हूं जैसा एक इस फिट मेंटन करकी है चालिस की तो आराम से जारी है भाई इससे अगर नीचे ले जाओगे तो थोड़ी सी प्रोब्लम आएगी थोड़ी नोकिं करने ल काई पर भी एमेंशन नहीं है कि यह 155 सिसी की है पिच्छे से कई पर भी यह लिखा हुआ नहीं है थाली यहां पर आपको जिक्सर अप लिखा हुआ मिल जाएगा लगती बहुत बढ़ी-बढ़ी सी बाई के शांदा लगती आगे से लुग कुछ इसका इसा है बहुत इस स सामने के गलपड़े इस तरह से दे रहके जैसे इसके पूल कुलिंग सिस्टम बना रखा हो यह देखी पूरा वह पर दिया गया है अंदर और पूरा अच्छा से कवर करका कोई यह कि इसा पार्ट सवकिर आप यह दिखा सकते हो इसमें कहीं बाहर दीख रहा है वाइरिंग तो यह देखिए इतना सा गेप ही है और बहुत सांदार और जो जो सब्सक्राइब कर दे रहके बहुत ही प्यागत दे रहका इसी की वज़े से इसका प्रिमियम नेस बढ़ जाती डबल बेरल लाइज दे रहका सांद की बहुत सांदार है सांड आपको खड़े-खड़े मे इसका सांड बहुत ही रिफाइंट सांड इंजन से कोई अलग से अवाज नी सबसे बड़ी बात इसमें आपको विल लगेगा यह आपर यह मेंशन है यह चोटी-चोटी चीज़ों पर वर्क रगा बहुत अच्छा टेल लेंप बहुत इस चांदा आप दे रहका है तो चलि